हलो गाइस अब सभी को आइस्क्रीम तो बहुत ही पसंद होई इसलिए हम लेकर रहा है पाँच ऐसे ही आइस्क्रीम फैक्स जो आपके दिमाग को पूरी तरह ठंडा कर देंगे तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो आइस्क्रीम को दुनिया में बहुत ही जादा पसंद किया जाता है अगर हम इसके हिस्ट्री में देखे तो हमें यह नहीं पता कि इसे पहली बार किस ने बनाया बेसिक स्टोरी देखे तो हमें पता चलेगा कि रोमन एमपायर का एमपररर नीरो स्नू के साथ फ्रूट्स और हनी घाना पसंद किया करता था तो कुछ हिस्टोरियन का ये भी मानना है कि मारको पोलो यॉरॉप में पहली बार आइसक्रीम लेकर आय था तो अगली बार जब आप अपने दोस्तों के साथ आइसक्रीम का मजा लेते रहेंगे तो पूछेगा क्या उन्हें पता है कि आइसक्रीम सबसे पहले किस ने 304 में एक आइसक्रीम वेंडर के पास आइसक्रीम बाउस खतम हो गए और क्योंकि उसके पाद बहुत ही जादा कस्टमार थे और तब ही उसने एक वैफल वेंडर की मदद ली और उन दोनों को आइडिया आया कि क्यों ना वैफल को कौन के शेप में फोल्ड करके उसमें हुआ तो दोस्तों अब आपको पता है कि आइसक्रीम कोन कहां से आया आइसक्रीम की बात हो और हम फ्लेवर की बात ना करें ऐसा तो हो ही नहीं सकता लेकिन कि आपको पता है कि पहले कौन सा फ्लेवर आया चौकलेट या वैनिला काफी लोग यह सोच रहे होंगे कि वैनिला पहले आया पर असल में चॉकलेट का इंवेंशन पहले हुआ और दोस्तों कमेंट करके बिल्कुल बताईए कि आपका फेवरेट फ्लेवर कौन सा है अब चलते हैं हमारे चौत एफेक्ट के तरफ और इसमें हम एक ऐसे फ्रूट के बारें बात करेंगे जो टेस्ट में बिल्कुली आइसक्रीम के समान लगता है ये एक हवाईयन फ्रूट है और इसका नाम है पैके और इस फ्रूट का टेस्ट बिलकुली वैनिला आइस क्रीम के समान लगता है लोकल्स इसे आइस क्रीम बीन भी कहते हैं और ये फ्रूट बहुती गरम इलाके में उकता है तो दोस्तो अगर आपको कभी आईशक्रीम नहीं मिल रही तो आप यह fruit बिलको लिका सकते हैं पर अफसोस इंडिया में यह नहीं होकता है और आखरी में दोस्तों कि आपको पता है कि दुनिया में सबसे आदा आईशक्रीम कौन से कंट्री में खाए जाती है और वो कंट्री है यूएस यूएस में सबसे ज़्यादा आइस्क्रीम खाई जाती है उसके बाद ऑस्ट्रेलिया और फिर आता है नौर्वे का नंबर तो दोस्तों आज के आइस्क्रीम फैक्स में बस इतना ही अगर आप चाहते हैं कि हम आपके पास ऐसे ही मज़ेदार फैक्स लाते रहें तो प्लीज हमारे पेज को लाइक, शेर और सस्क्राइब करें और अगर आपके पास कोई टॉपिक है जिसके ओपर आप चाहते हैं कि हम वीडियो बनाए तो आप हमें बिलकुल कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं अब मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई